इससे पहले हम IBPS RRB PO यानी ऑफिसर स्केल वन के न्यू ज्वाइनिंग कैंडिडेट की जिसने इसी साल ज्वाइन किया है उसकी सैलरी स्लिप हम दिखा चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं चेकआउट किया है तो वो वीडियो ज़रूर चेकआउट कर ले। और इस वीडियो में हम चेक करने वाले हैं IBPS RRB के ऑफिस असिस्टेंट यानी आईबीपीएस क्लर्क के न्यू ज्वाइनिंग कैंडिडेट की सैलरी कितनी बनती है, वो भी नई सैलरी, और इन हैंड कितना अमाउंट मिलता है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये सौराष्ट्र ग्रामीण बैंक की सैलरी स्लिप है, ऑफिस असिस्टेंट केडर है यानी आरआरबी क्लर्क को कहलाया जाता है। यहाँ पे उनका नाम था, डेट ऑफ ज्वाइनिंग थी, तो date of birth date nineteen nineteen born है और ज्वाइनिंग डेट है मार्च 2024, यानी इसी साल में मार्च महीने में इन्होंने ज्वाइन किया है। रूरल इलाके में ये पोस्टेड है, जहाँ पे आप डीए रेट देख सकते हो 48.51। यहाँ पे थोड़ा धुंधला हो गया है बट प्रीवियस वीडियो में देखोगे तो वहाँ पे क्लियर दिख जाएगा। H R A paid hundred percent, H R A rate चल रहा है ten point twenty five percentage क्योंकि ये सिटी वाइज वेरी करता है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे H R A special allowances का रेट चल रहा है सोलह पॉइंट फोर्टी। तो कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलता है। और ये सैलरी स्लिप जनरेट हुई है 25 अप्रैल 2024 को। उससे पहले एक चीज़ बता दूं कि ये हमारा ऑफिशियल Instagram पेज है I B P S underscore Guruji. अगर आपने इस पेज को फॉलो नहीं किया है तो इस पेज को ज़रूर फॉलो कर ले, क्योंकि यहाँ पे मैं होता हूँ हर वक्त ऑनलाइन और आपके सभी डाउट्स को क्लियर तुरंत कर देता हूँ। तो ये ये पेज ज़रूर फॉलो कर ले, आपको काफ़ी काम आने वाला है। अब बात करते हैं सैलरी की स्लिप के बारे में। देखो सैलरी में दो कंपोनेंट होते हैं, एक होता है अर्निंग पोर्शन और एक होता है डिडक्शन पोर्शन। तो सबसे पहले चर्चा करते हैं अर्निंग पोर्शन के बारे में। तो आरआरबी क्लर्क का जो नया बेसिक बन चुका है वो बन चुका है उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपया। तो ये बेसिक पे है, तो बेसिक पे nineteen thousand nine hundred. Special allowances उस पर रेट के हिसाब से मिलता है, रेट कितना चल रहा है सोलह पॉइंट फोर्टी, तो उसके हिसाब से बनेगा थ्री टू सिक्स फोर। उसके बाद डीएनएस अलाउंस बन रहा है ग्यारह हज़ार दो सौ सैंतीस रुपया, एच आर ए अमाउंट बन रहा है दो हज़ार चालीस रुपया। सी सी ए इनको नहीं मिल रहा है क्योंकि वो उस सिटी में पोस्टेड होगा जहाँ पे सी सी ए अलाउ मतलब एलिजिबल नहीं होगा। एच एफ ए उनके लिए नहीं है। न्यूज़पेपर अलाउंस डेढ़ सौ रुपया मिल रहा है। एरियर्स एरियर्स मतलब वो अमाउंट होता है जो आपका बचा हुआ, मतलब इनकी सैलरी बढ़ गई तो पिछले महीने जो अमाउंट नहीं मिला वो अमाउंट इनको इस सैलरी स्लिप में मिलता है, बट इन्होंने ज्वाइन नहीं किया है। मतलब आप ये एडिशन करोगे ना, ट्रांसपोर्ट अलाउंस 500, यानी ये चौदह हज़ार तीन सौ अट्ठावन को छोड़ के ये सभी अमाउंट ज्वाइन करोगे तो आपका ग्रॉस सैलरी बनेगा thirty seven thousand zero ninety one, यानी सैंतीस हज़ार इक्यानवे रुपया आपकी सैलरी बनती है ग्रॉस, वो भी आरआरबी क्लर्क की, वो भी न्यू ज्वाइनिंग कैंडिडेट की। और अब बात करते हैं डिडक्शन के बारे में, क्योंकि डिडक्शन भी होता है। तो डिडक्शन में सबसे पहले तो प्रोफेशनल टैक्स सबका जाने वाला है दो सौ रुपया। उसके बाद एनपीएस एरियर के नाम पे गया है एक हज़ार एक सौ चौवालीस रुपया और एनपीएस बाकी रेगुलरली जाएगा दो हज़ार नौ सौ पचपन रुपये। और डिडक्शन इनका टोटल हो जाता है three thousand one hundred fifty five. तो डिडक्शन ग्रॉस पे में से हटा दोगे तो नेट पे जो आप घर ले जाओगे यानी आपके अकाउंट में आएगा, तो नेट पे कितना आ रहा है अकाउंट में thirty three thousand nine hundred thirty six rupees आपका इन हैंड यानी आपके अकाउंट में आ रहा है और ग्रॉस पे बन रहा है thirty seven thousand zero ninety one. ये न्यू ज्वाइनी का कैंडिडेट का सैलरी स्लिप है और ये फ्रेश सैलरी स्लिप है, ठीक है। वो तो मैंने आपको बता ही दिया कि अप्रैल महीने का था। और यदि आपने ऑफिस स्केल वन का सैलरी स्लिप नहीं दिखाया तो वो वाला वीडियो ज़रूर चेक कर लेना, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या तो एंड बटन पे भी दे दूंगा, तो वो वीडियो ज़रूर चेकआउट करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, ऐसे ही और इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।